Hi guys, welcome to my channel. Guys, किसी भी फोटो, इमेज, डॉक्यूमेंट या पासपोर्ट साइज फोटो की साइज को किस तरह से reduce करना है, यानी कि साइज किस तरह से कम करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही दिखाऊंगा। गाइस, आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप कोई ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हो, लाइक ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पैन कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, या फिर आपको एग्जाम के लिए फॉर्म फिल कर रहे हो या फिर कुछ भी अप्लाई कर रहे हो, तो वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ता है, राइट। और आप जो डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो वहाँ पर एक फिक्स साइज होता है, यानी कि आपको हंड्रेड MB, सॉरी, हंड्रेड KB या टू हंड्रेड KB के अंदर आपको फाइल को अपलोड करना पड़ता है। बट हमारे पास जो फाइल है उसका साइज़ बड़ा होता है, यानी कि 500 MB, तो कभी कभार वन थाउजेंड MB भी होता है। तो जब उस फाइल को जो अपलोड करते हो तो अपलोड होता नहीं। और गाइस, सबको तो फोटोशॉप आता नहीं है कि आप फोटोशॉप में जाके उसको file size kam करके reduce कर लोगे, उसके बाद अपलोड करोगे। इसीलिए गाइस मैं आपके लिए एक ऐसा बेहतरीन एप्लीकेशन ढूंढ के लाया हूँ जिसको यूज़ करके आप इजीली किसी भी फोटो के साइज़ को कम कर सकते हो, like K B to M B, M B to K B. अगर आपका फाइल का साइज़ 500 MB है तो उसको किस तरह से 100 KB या 50 KB के अंदर लाना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। इससे आपका फोटो क्वालिटी खराब भी नहीं होगा। तो चलिए गाइस, किस तरह से इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर टाइप करना है क्यू आर reduce लाइट। तो आप देख सकते हो जैसे आप क्यू आर टाइप करेंगे ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ चुका है क्यू आर reduce लाइट। तो आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। इसका नाम है compress image size, इसका नाम है। उसके बाद मैं सिंपली आप ओपन पे क्लिक करता हूँ। ओपन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह के इंटरफेस दिखाई देगा। बहुत ही सिंपल इंटरफेस है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर गाइस। सिंपली एक आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा चूज फोटो करके, ठीक है। तो आपको सिंपली चूज फोटो पर क्लिक करना है। तो मैं सिंपली अब चूज फोटो पर क्लिक करूंगा। चूज फोटो पर क्लिक करने के बाद ये आपका गैलरी ओपन हो जाएगा, यहाँ से ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपली गैलरी पर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो गाइस, मेरे यहाँ पर मैं सपोज इस फोटो का साइज इसको कम करके आपको दिखाता हूँ। तो गाइस मैं इस फोटो को ले लेता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो मेरा ये जो फोटो है इसका साइज है seven point two three M B का साइज है। जैसे कि मैं आपको मैं दिखाई देता हूँ गैलरी को ओपन करके। तो गाइस मैंने इसको ओपन कर लिया है। उसके बाद गाइस देखिए मैं इसको साइज आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली उसके लिए मोर पर क्लिक कीजिए, उसके बाद यहाँ पे डिटेल्स पे आप क्लिक कीजिए। तो गाइस आप देख सकते हो इसका साइज है सिक्स पॉइंट नाइन MB का फाइल है, ठीक है। तो मुझे इसको KB में लाना है, अराउंड वन फिफ्टी KB में लाना है। तो वो आप कैसे करेंगे आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अब मैं सिंपली वहाँ पे जाता हूँ, अभी एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पर इस फाइल को ओपन कर लिया है। तो आप देख सकते हो लिखा हुआ file size आपका सेवन पॉइंट टू थ्री MB है, ठीक है। तो मुझे इसको अभी क्या करना है, वन फिफ्टी KB या फिर टू हंड्रेड KB के अंदर मुझे इस फाइल को लाना है। मान लो मुझे वन फिफ्टी KB इसको करना है, मतलब सेवन पॉइंट टू थ्री MB का फाइल मैं अभी वन फिफ्टी KB में इसको कंप्रेस करूंगा। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है गाइस, यहाँ कंप्रेस पर क्लिक करना है। तो गाइस आप देख सकते हो इसने फाइल को कंप्रेस कर दिया है, यानी कि साइज कम कर दिया है। हमारा जो सेवन पॉइंट टू थ्री MB का फाइल अभी बस वन फोर्टी सेवन KB में कर दिया है। उसके बाद आप इसको सेव कर सकते हो। सेव करने के लिए आपको बस ये सेव पर क्लिक करना है तो ये आपका डिवाइस पे सेव हो जाएगा। तो मैं आपको मेरा गैलरी को ओपन करके आपको इसका साइज को दिखा देता हूँ। तो मैं सिंपली मेरा फाइल्स पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद गाइस आप देख सकते हो ये ऑटोमेटिकली एक फोल्डर बना लेगा। देखिए क्यू आर रिड्यूस लाइट करके ऑटोमेटिक फोल्डर बना लेता है। तो मैं इसको आपको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको इसका साइज़ को। तो मैं यहाँ पर डिटेल्स में फिर से क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हो इसका file size अभी हो गया 144 KB, ठीक है। पहले कितना था, 7.3 MB का फाइल था, 144 KB हमने इसको reduce कर लिया है। तो अगर इस तरह से अगर आपके पास कोई फोटो है, डॉक्यूमेंट है, सिग्नेचर है, उसको भी यहाँ से file size reduce कर सकते हो। उसके बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर टॉप राइट कॉर्नर पर थ्री डॉट दिया गया है। यहाँ पर आपको और एडिशनल फीचर मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कैमरा का। आप सिंपली कैमरा पर क्लिक करके इंस्टेंटली फोटो खींच के भी आप साइज कम कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे कैमरा पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद गाइस आप कैमरा ओपन हो चुका है, आप देख सकते हो। देखिए यहाँ पे मैं आ चुका हूँ और अगर मैं चाहूँ तो एक फोटो क्लिक कर लूंगा। तो मैं सिंपली फोटो क्लिक कर लेता हूँ। तो गाइस मैंने फोटो क्लिक कर लिया है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, इसका file size kam करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए इसका file size है थ्री पॉइंट सिक्सटीन MB का फाइल बना है। अभी मुझे इसको करना है हंड्रेड MB, हंड्रेड KB में। तो मैं सिंपली यहाँ पे हंड्रेड KB कर दिया। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर कंप्रेस पर क्लिक करना है। तो गाइस आप देख सकते हो थ्री पॉइंट सिक्सटीन MB का फाइल इसने नाइन्टी वन पॉइंट थर्टी फोर KB में कर दिया है। मुझे हंड्रेड KB चाहिए था, इसने ninety, ninety one point thirty four KB कर दिया है। तो गाइस इस तरह से इस एप्लीकेशन को यूज करके आप किसी भी फोटो, डॉक्यूमेंट या फिर सिग्नेचर के file size को आप reduce कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल हुआ होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।